हेलो फ्रेंड्स और स्टूडेंट्स, आज हमारा दूसरा क्लास चल रहा है। वैसे देखा जाए तो तीसरा क्लास है, लेकिन ड्राइंग्स के दूसरे क्लास है। पिछले क्लास में हमने सिर्फ लाइन और पॉली पॉली लाइन और सर्कल के बारे में पढ़ा था, और आज हम पढ़ेंगे आर्क, किस तरीके से आर्क को इस्तेमाल करें, बाकी रेक्टेंगल, पॉली पॉलीगन किस तरीके से हम यूज़ करें, इलिप्स, बाकी ये सब चीज़ें हम आज पढ़ेंगे। पिछले क्लास में एक चीज़ बताना भूल गया था, वो ये था कि लाइन को हम एंगल में किस तरीके से ले जाएं। मान लीजिए एक लाइन है, ये लाइन है, लेकिन लाइन को लाइन को अगर मैं कैसे एंगल में ले जाऊं, एक सेकेंड, जैसे लाइन को हम अगर जैसे ऐसे होता है 45 डिग्री में, 30 डिग्री में, 180 डिग्री में। अभी तो मान लीजिए 180 डिग्री है, इसको हम कैसे कर सकते हैं? दो तरीके हैं, एक मैं बहुत सारे तरीके हैं, मैं कुछ बताता हूँ। मान लीजिए मैं रोटेट करना चाहता हूँ, रोटेट के लिए मैंने आर ओ, आर ओ का मतलब होता है रोटेट, रोटेट का कमांड होता है आर ओ, शॉर्ट कमांड होता है आर ओ। आर ओ दबाने के बाद आप एंटर दबाइए, सिलेक्ट कीजिए ऑब्जेक्ट को, फिर एंटर दबाइए, फिर इसका कोई सा भी एज आप क्लिक कीजिए। अगर आप ऐसे चाहते हैं तो इस वाले एज को क्लिक कीजिए, अगर आप ऐसे चाहते हो तो इस वाले एज को क्लिक कीजिए। मान मान लीजिए मैं इस वाले क्लिक क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ forty five, forty five, forty five degree लिखना चाहता हूँ, तो 45 डिग्री डाल दिया, तो ये एंगल 45 डिग्री का एंगल हो गया। ये जो ये जो है, सॉरी, ये जो है, ये ये जो है ये 45 डिग्री में है, ये 45 डिग्री में है। अब मान लीजिए मैं इसको एक और लाइन, एक और लाइन ड्रॉ करता हूँ, मैंने एक और लाइन ड्रॉ किया, अब मैं इसको 90 डिग्री करना चाहता हूँ, तो फिर से आर ओ, आर ओ दबा के मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब इसको मैं 90 कर देता हूँ, तो ये 90 डिग्री आ गया। आप देख रहे हैं 90 डिग्री हो गया, ठीक है, स्ट्रेट एंगल आ गया 90 डिग्री वर्टिकली। अब रोटेट से आप लाइन को बहुत तरीके से एंगल में आप चेंज कर सकते हैं। एक और तरीका है, मैं वो बता देता हूँ। मान लीजिए लाइन है, लाइन कमांड दिया, लाइन दिया। अब लाइन को मैं कोई स्पेसिफिक लेंथ देना चाहता हूँ, लाइन, लाइन का, लाइन का मैं मान लीजिए मैं देना चाहता हूँ टू हंड्रेड एम एम, ठीक है। अभी टू हंड्रेड एम एम है और यहाँ पर रखता हूँ तो अगर आपको दिखेगा कि ज़ीरो डिग्री है। आपको यहाँ पर कर्सर के पास देखिए ज़ीरो डिग्री है और ऊपर लेंथ है, तो ज़ीरो डिग्री है तो ज़ीरो डिग्री पे जाने के लिए हम टैब दबा देंगे। अब टैब पे हम यहाँ पर हम डिग्री देख सकते हैं, डाल दीजिए हम यहाँ 45 डिग्री। अब ये 45 डिग्री में आ गया, ठीक है। वैसे ये गलत बनाए, मैं आपको सही तरीका दोबारा बता देता हूँ। आप एक लाइन ड्रॉ करके क्लिक मत करना, लाइन को कमांड में रहना। उसके बाद अभी हमारा जो कमांड है वो आपको दिख रहा होगा ब्लू कलर का, यहाँ पर मुझे लेंथ डालना है, जो ब्लू कलर का वो लेंथ डालना है, तो लेंथ मैं डाल देता हूँ 200। अब 200 डालने के बाद टैब दबा देंगे, टैब टैब दबाते ही हम डिग्री पे आ गए। अब मुझे 200 लेंथ के लाइन को कितने डिग्री पे ले जाना है वो लिखेंगे। मान लीजिए 45 डिग्री डाल देता हूँ, तो स्केप दबा तो ख़त्म। तो ये जो है, ये जो लाइन है ये 200 एम एम का है, ठीक है। ये 200, ये 200 एम एम का है और डिग्री कौन सा है, 45 डिग्री। इस तरीके से आप किसी भी लाइन को एंगल में लेके जा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। और अभी हम दूसरी तरफ चलते हैं जिसका नाम है आर्क। आर्क हमें बहुत सारी चीज़ों में बनाने के लिए इस्तेमाल इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आप, मैं एक सिंपल तरीके से बताता हूँ, इंटीरियर डिज़ाइनर हैं हमें ना कभी कभार बहुत सारे ऐसे फर्नीचर्स बनाने होते हैं जिसमें आर्क इस्तेमाल होता है, या कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स आ जाते हैं जिसको हमें आर्क में होता है। मान लीजिए मैं एक रेक्टेंगल बना रहा हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ ये आर्क में बने, ठीक है, ये आर्क में बने। तो मैं सिंपल आर्क तो बहुत सारे के हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट कौन से, थ्री पॉइंट वाले इंपॉर्टेंट है, फिर स्टार्ट सेंटर एंड ये इंपॉर्टेंट है, फिर स्टार्ट सेंटर लेंथ ये इंपॉर्टेंट है। ये तीनों ही काम आता है और बाकी सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये मेन तीन ही इंपॉर्टेंट है। तो मैं थ्री पॉइंट वाला ले रहा हूँ। थ्री पॉइंट का मतलब है तीन पॉइंट में हमें आर्क को कवर करना है। एक पॉइंट डाला, दूसरा पॉइंट डाला, तीसरा पॉइंट डाला, ये एक आर्क बन गया, ठीक है। दूसरा और एक देखते हैं, आर्क कमांड लेते हैं, ये ये एक पॉइंट डाला, एक पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट डाला और ये तीसरा पॉइंट डाला, ये एक आर्क हो गया। आपको समझ में आया? ये तीन पॉइंट से हमने आर्क को कमांड देना हम सीख गए हैं। अब अब हम ये वाला करते हैं, स्टार्ट सेंटर और एंड। स्टार्ट यहाँ से किया, सेंटर हम यहाँ लेते हैं और एंड हम यहाँ करते हैं, आ गया। दोबारा करके दिखाता हूँ। फिर से कमांड हम लेते हैं आर्क का, फिर ये स्टार्ट, सेंटर और एंड, इसके ऊपर ही आ गया था इसलिए दोबारा करके देता हूँ। स्टार्ट, सेंटर और ये एंड, आर्क बन गया। ठीक है, इसी तरीके से हम स्टार्ट, सेंटर और लेंथ डालेंगे। मान लीजिए ये स्टार्ट, सेंटर और लेंथ कितना देना चाहते हैं। मान लीजिए मैं देता हूँ टू हंड्रेड, टू हंड्रेड लेंथ देना चाहता हूँ, तो ये 200 का आ गया। ठीक है, बेसिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है आर्क बनाने के लिए हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं इसका 3 पॉइंट का और स्टार्ट, सेंटर, एंड का इस्तेमाल करते हैं। बाकी सारी चीज़ें इतनी ज़रूरत नहीं होती। अब हम आ, करते हैं रेक्टेंगल कैसे बनाते हैं। सिंपल है, रेक्टेंगल में जाते हैं, क्लिक किया, रेक्टेंगल बन गया। लेकिन ये तो अनस्पेसिफाइड है, हमें पता नहीं इसका लेंथ कितना और इसका विड्थ कितना है, इस, इसका ये लेंथ कितना है और ब्रेथ कितना हमें पता नहीं। तो इसके लिए एक तरीका मैं बताता हूँ। रेक्टेंगल का शॉर्ट फॉर्म है R E C enter, R E C enter. दोबारा बताऊँ, आर ई सी एंटर, ये है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल को आर ई सी एंटर दबाने के बाद अब हमें पता नहीं कितना है, तो हम एक काम करेंगे, लेंथ और ब्रेड्थ डालने के लिए हम क्या करेंगे, पहले डालेंगे R E C enter. Enter दबाने के बाद फर्स्ट क्लिक करेंगे, ड्रैग करेंगे, ड्रैग करने के बाद छोड़ देंगे, कुछ नहीं क्लिक करेंगे। फिर शिफ्ट एट द रेट दबाएंगे। शिफ्ट एट द रेट दबाने के बाद आपको लेंथ और ब्रेड्थ डालना है। मान लीजिए लेंथ है टू हंड्रेड, टू हंड्रेड डालने के बाद कॉमा देंगे तो दूसरे टैब में चले गए। कॉमा देने के बाद आप डालेंगे 500, ये आपके सामने बन गया रेक्टेंगल एक। ठीक है, इसी को ही अब हम मान लीजिए हमें रोटेट करना है, इसको रोटेट कर देते हैं, हम रोटेट कर देते हैं। खैर वो तो मैं मॉडिफाइड में सिखाने वाला था, ये रोटेट हमने कर दिया। अब रेक्टेंगल आपको सही से लग रहा होगा। तो इस तरीके से हम रेक्टेंगल कर सकते हैं। रेक्टेंगल कमांड है इसलिए रेक्टेंगल को हम लाइन से भी कर सकते हैं, पॉली लाइन से भी कर सकते हैं। मान लीजिए पी एल दबा दिया, यहाँ पर 500 दबा दिया, हम्म, एंटर दबाया, फिर नीचे आया टू हंड्रेड, टू हंड्रेड, एंटर दबाया, फिर ऐसे ले गए 500, एंटर दबाया, फिर 200 यहाँ पे क्लिक कर दिया, हो गया।
है ना, इजी है। तो आपको तरीके ढूंढने हैं, तरीके बहुत सारे हैं, एक कमांड से नहीं होता तो दूसरे कमांड से हम अप्लाई करके चीज़ों को कवर कर लेते हैं। इसलिए एक, एक से दो, दो से तीन अलग-अलग तरीके से मैं बता रहा हूँ, ताकि एक कमांड से आप नहीं कर पाते हैं, दूसरे कमांड से आप अपना काम निकलवा लें। सेकंड है इलिप्स। एक होता है इलिप्स, आपने देखा होगा कि एक होता है सेंटर, सेंटर से हम इलिप्स बना दें, ठीक है। एक होता है एक्सिस और एंड से बना दें, ठीक है। अब हम ये है, अभी जो हमने लिया वो सेंटर वाला है, सेंटर लगा, सेंटर में क्लिक कर दिया। अब उसके बाद अब आप बना दीजिए इलिप्स। अब इसमें डायमेंशन आप डाल सकते हैं, 200 का दे देते हैं, 200 का हो गया ये, ठीक है। फिर हम इसमें गए, एक्सिस में गए, यहाँ तीन पॉइंट मांगेंगे, एक, दो और ये तीसरा पॉइंट के लिए लेंथ डालना पड़ेगा, हम डाल देते हैं 500, आ गया, ठीक है। अब आते हैं इसमें हैच, ग्रेडियंट और बाउंड्री। हैच ग्रेडियंट बाद में बताऊंगा जब मैं कोई ड्राइंग बना के वो दूसरे क्लास में बताऊँ किस तरीके से करेंगे। ड्राइंग बनाएंगे, ड्राइंग को हैच करेंगे। हैच इसलिए करते हैं ताकि वो चीज़ स्पेसिफाई हो। हमें, हम जब ड्राइंग बनाते हैं बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स बन जाते हैं, तो लाइन से ही बनते हैं, बहुत सारे आर्क का इस्तेमाल होता है, तो हमें स्पेसिफाई करने के लिए हम हैच डालते हैं। जैसे कि हमें ब्रिक शो करना है या फिर हमें आ, आ, ये आयरन का कुछ है आ, तो वो शो करना है, इलेक्ट्रिकल पॉइंट शो करना है, तो हम हैच डालते हैं, ठीक है। या किसी मटेरियल के इस्तेमाल कर रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट्स में, तो उसके लिए हम हैच डालते हैं। हैच से हम स्पेसिफाई करते हैं चीज़ों को। तो अभी आपको ये समझ में आ गया, लेकिन बाउंड्री क्या है मैं बताता हूँ। मान लीजिए ये एक लाइन है, ये एक ऑब्जेक्ट है, एक, एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ लाइन से मैं, एक ऐसे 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 ऐसे, ये एक ऑब्जेक्ट है। लेकिन ये जो ऑब्जेक्ट बना ये सारा अलग-अलग है, ये सारा अलग-अलग है, आपको दिख रहा होगा ये अलग-अलग है, है ना। मैंने पिछले वाले क्लास में बताया था इसको, इसको हम पॉलीगन से हम एक ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, लेकिन लाइन से अलग-अलग हैं, लाइन से ये अलग-अलग है। तो इनको इकट्ठे कर देते हैं, ठीक है।
ये अब हमें पता है ये सारे लाइन अलग-अलग हैं, लेकिन बाउंड्री का क्या इस्तेमाल है। बाउंड्री पे हम जाएंगे, बाउंड्री करेंगे, ये पॉली लाइन ही रहेगा, बाउंड, क्योंकि बाउंड्री पे हम क्या करते हैं, इसको पॉली में कन्वर्ट कर देंगे। बाउंड्री में, बाउंड्री का लेने का मतलब पॉली लाइन। अब इसमें बोले current view point, current view point में हमें डालना है, हाँ, ओके करना है। अब हमने ये व्यू पॉइंट है, हम इसको, इसकी बाउंड्री चाहिए तो हम इसमें क्लिक कर देंगे, तो एंटर दबा देंगे, तो ये बाउंड्री बन गया इसका। मतलब अभी अब आप सोचेंगे कि ये एक ऑब्जेक्ट बना दिया, नहीं, इसका जो हमने पहले ऑब्जेक्ट बनाया था उसका बाउंड्री ले लिया है, ठीक है। अभी ये अलग-अलग है, लेकिन इसी शेप का इसने बाउंड्री ले लिया है और ये बन गया है पॉलीगन, ठीक है। और पॉलीगन में हम, अ, देखिए पॉलीगन में इसमें लिखा हो रहा है, इसमें स्ट्रेच भी कर सकते हैं, वर्टेक्स भी डाल सकते हैं, कन्वर्ट इनटू आर्क भी कर सकते हैं। ये देखिए कन्वर्ट इनटू आर्क कर दिया। अब इसमें ले गए, दोबारा स्ट्रेच कर सकते हैं, हम इसको पकड़ के हम स्ट्रेच भी कर सकते हैं। इस पे ले गए हम, अ, ऐड वर्टेक्स, हम वर्टेक्स भी ऐड कर सकते हैं। देखिए वर्टेक्स भी ऐड हो गया। तो पॉलीगन में हम वर्टेक्स को ऐड कर सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं, आर्क लगा सकते हैं। ये हमेशा याद रखना, पॉलीगन में हम इस तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं किसी पॉलीगन, अ, पॉलीगन ऑब्जेक्ट को, ठीक है। और पॉली, किसी भी ऑब्जेक्ट को पॉलीगन ऑब्जेक्ट में किस तरह से कन्वर्ट किया जा सकता है वो आपको मैंने बता दिया। बाउंड्री के थ्रू हम उसको पॉलीगन में ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई से भी ऑब्जेक्ट को, चाहे वो लाइन से बनाए या पॉली लाइन से बनाए, सर्कल से बनाए, किसी चीज़ से भी बनाए, हम उसको, उसका बाउंड्री को हम कॉपी कर सकते हैं। वो बाउंड्री बन जाएगा पॉली लाइन पॉलीगन में। और पॉलीगन को हम किसी भी, किसी भी, अ, पॉलीगन में हम आर्क मॉडिफाइड लगा सकते हैं, आर्क भी चेंज कर सकते हैं, वर्टेक्स भी ऐड कर सकते हैं और स्ट्रेच भी कर सकते हैं। अब हम दोबारा जाते हैं यहाँ पर, यहाँ पर रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल नीचे पॉलीगन है। अब मान लीजिए मुझे ट्रायंगल बनाना है, तो ट्रायंगल के कितने साइड्स होते हैं, तीन साइड्स होते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा तीन, थ्री, थ्री दबाने के बाद एंटर दबाया, एंटर दबाने के बाद आपको एक क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आप इसको लिखना पड़ेगा, ये जो है सर्कमस्क्राइब्ड अबाउट सर्कल, आपका देखिए ट्रायंगल बन गया, ठीक है। इस तरीके से ट्रायंगल बना सकते हैं। और आ-, अब तक आपने क्लास ले लिया तो आपको पता चल गया हम ट्रायंगल को हम दूसरे तरीके से ही बना सकते हैं, लाइन से ही बना सकते हैं, एंगल, एंगल डाल देंगे, एक स्ट्रेट लाइन दे देंगे और हम लाइन से भी इस चीज़ को बना सकते हैं, ठीक है। तो आप आज का ये, ये, ये चीज़ ख़त्म हो गया, ड्रॉ वाला सेक्शन ख़त्म हो गया। मॉडिफायर सेक्शन नेक्स्ट क्लास में शुरू करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्लास में हम मॉडिफाई, मॉडिफाई, मॉडिफाइंग वाला काम शुरू करेंगे, किस तरीके से होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय।